हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो ये है अपनी History की क्लास। जैसा कि अपन एवरीडे जो शाम की हमारी जो क्लास रहती है History की, उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख रहे हैं। और ये जो प्रश्न है ये पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं या आने वाली परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, क्योंकि बार-बार पूछे जाने वाले प्रश्न हैं। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग क्लास होने वाली है इतिहास की, और ये सारे के सारे क्वेश्चंस हम आज ही याद कर, करवाएंगे आपको, और आप भी तय करिए कि आप ये सारे क्वेश्चंस आज ही याद करके जो वो जाओगे। तो देखो, पहला क्वेश्चन है, शुरुआत करते हैं जल्दी से। पूरी सीरीज है, लंबा रहेगा आज की हमारी जो क्लास है। मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, हर चीज़ आपको समझा दूंगा, इसलिए आप जो है वो निश्चिंत होकर के बैठिएगा। लेकिन साथ ही साथ अपनी कॉपी पेन लेकर के बैठिए, जहां भी आपको नोट करना है वहां पे नोट करते रहना। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर का सही विकल्प चुनना है आपको। पहला क्वेश्चन है बच्चों कि प्रभावती गुप्त किसकी पुत्री थी? तो देखो, बात करते हैं प्रभावित प्रभावती गुप्त की। इससे रिलेटेड कई सारे प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं। पहले तो यह है कि ये किसकी पुत्री थी, तो ये गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री थी। गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री थी। और इसका विवाह जो है ना, कई बार ये पूछा जाता है कि प्रभावती गुप्त का विवाह किसके साथ हुआ था, तो वाकाटक नरेश, प्रभावती गुप्त का विवाह वाकाटक नरेश रुद्रसेन द्वितीय, रुद्रसेन द्वितीय के साथ में, रुद्रसेन द्वितीय के साथ में इसका विवाह हुआ था। और ये प्रभावती गुप्त ने शकों का उन्मूलन किया था। साथ ही साथ प्रभावती गुप्त जो थी, इसके द्वारा भूमि दान किए जाने का उल्लेख मिलता है। भूमि दान किए जाने का, भूमि दान किए जाने का उल्लेख मिलता है। ये प्रश्न पूछा गया था कि प्रभावती गुप्त ने जो है वो भूमि दान किसने किया था, तो उसमें ऑप्शन था प्रभावती गुप्त। चूंकि ये गुप्त साम्राज्य की राजकुमारी थी और विवाह इसका हुआ था वाकाटक नरेशों के साथ। वाकाटक नरेश दक्षिण भारत में उस समय एक शक्तिशाली राजवंश था और इन इसके साथ जो है वो प्रभावती गुप्त का विवाह हुआ था रुद्रसेन द्वितीय के साथ में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है दूसरा, मन के बनाने के लिए कौन सी बस्ती प्रसिद्ध थी? बच्चों ये तो हमने कई बार प्रश्न किया है कि सिंधु घाटी सभ्यता में जो शिल्प कला थी, शिल्प उद्योग था, उसके विभिन्न केंद्र थे, उसमें जो मनके बनते थे वो मनके बनाने के लिए जो केंद्र प्रसिद्ध था वो था चन्नूदड़ो। चन्नूदड़ो जो कि मनके बनाने के उद्योग के लिए जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है अगला, बाणभट्ट के शासक के राजकवि थे। तो बाणभट्ट जो है ये हर्षवर्धन के राजकवि थे और बाणभट्ट ने हर्षचरित और कादम्बरी नामक दो ग्रंथों की रचना करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृच्छकटिकम नाटक के लेखक कौन थे? तो मृच्छकटिकम, हालांकि ये दो तीन प्रश्न है शुरुआती जो हमने पहले किए हुए हैं, आगे नेक्स्ट जो है वो सारे के सारे नए क्वेश्चंस हैं। तो मृच्छकटिकम जो है जिसका अर्थ होता है आ, मिट्टी की गाड़ी या मिट्टी का खिलौना, और इसकी रचना जो है वो महाराज शूद्रक ने करी थी। तो सही जवाब रहेगा ऑप्शन ब, इसका आंसर है महाराज शूद्रक ने की थी।
अब यहां से अपन नए प्रश्न शुरू होते हैं। अगला प्रश्न है कि इब्न बतूता के पाठक उससे किससे पूरी तरह से अपरिचित थे? तो इब्न बतूता ने अपने ग्रंथ इब्न बतूता ने अपने ग्रंथ रिहला में ऐसे कुछ चीजों के बारे में उल्लेख किया है जो उसके पाठक नहीं जानते थे। तो इसमें से वो एक चीज थी बच्चों, नारियल। अब नारियल का इसने बड़ा ही विचित्र ढंग से वर्णन किया है कि भाई ये मनुष्य की खोपड़ी के समान होता था, ऊपर बाल होते थे, है ना, ये सारी चीजें इसने लिखी है। तो ये इब्न बतूता के पाठक नारियल से अपरिचित थे। और इब्न बतूता को जब ये भारत आया था तो इसको दिल्ली का काजी नियुक्त किया था एक वर्ष के लिए। एक वर्ष के लिए इसे दिल्ली का काजी बनाया गया था। मोरक्को का निवासी था इब्न बतूता, तेंजीर में रहता था। अगला प्रश्न है कि शासन में शरिया का पालन सुनिश्चित करवाने वाले क्या कहलाते थे? तो इस्लाम धर्म जो होता है बच्चों, शरिया कानून के आधार पर चलता है और इसमें जो शरिया का पालन हो रहा है या नहीं हो रहा है, इस बात को सुनिश्चित करने की जिम्मेदारी उलमा की होती है। तो राइट आंसर रहेगा उलमा। और जो शरिया का पालन करते हैं वे बासरिया कहलाते हैं। ये प्रश्न हमने देखो कल देखा था, बासरिया। और जो पालन नहीं करते हैं वे बेसरिया कहलाते हैं, बेसरिया है ना, बेसरिया कहलाते हैं। ये पालन करने वाले, ये शरिया का पालन करने वाले, और ये थे पालन न करने वाले, पालन न करने वाले, न करने वाले। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट प्रश्न है कि शेख निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ स्थित है? शेख निजामुद्दीन औलिया की दरगाह बच्चों दिल्ली में स्थित है। सही जवाब रहेगा यहाँ पे दिल्ली। निजामुद्दीन औलिया साहब की दरगाह जो है वो कहाँ पे स्थित है? दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि तालीकोटा के युद्ध में विजयनगर राज्य की सेना के सेनापति कौन थे? तो तालीकोटा के युद्ध में विजयनगर को पूरी तरह से हरा दिया गया था। उसके पड़ोसी तीन राज्यों ने मिलकर के विजयनगर पर हमला किया था। इसे तालीकोटा या राक्षस तांगड़ी युद्ध के नाम से जाना जाता है। 1565 का जो युद्ध हुआ था इसे राक्षस तांगड़ी युद्ध कहते हैं बच्चों, राक्षस तांगड़ी तांगड़ी युद्ध भी कहते हैं। और इसमें राम राय, राम राय जो है वो विजयनगर की सेना के प्रधानमंत्री, विजयनगर की सेना के सेनापति थे, प्रधानमंत्री थे उस समय, और ये इन्होंने इसका नेतृत्व किया था, जिसमें राक्षस तांगड़ी युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। विजयनगर की सेना हार गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है अगला, कृष्णदेव राय का संबंध किस वंश से है? तो ये कृष्णदेव राय जो है बच्चों, विजयनगर साम्राज्य का जो तीसरा वंश था तुलुव वंश, उसके ये तुलुव वंश के जो है ये शासक थे। और विजयनगर में चार राजवंशों ने शासन किया था। पहला था संगम, दूसरा था सुलुव, तीसरा था तुलुव और चौथा था अराविदु वंश, अराविदु, अराविदु वंश। तो ये जो तुलु वंश था तीसरा वंश, इसके शासक थे कृष्णदेव राय। कृष्णदेव राय जो है कई सारे कार्यों के लिए जाने जाते हैं। इन्होंने मंदिरों के बाद जो तोरण द्वार बनता था जिसे इन्होंने शुरू करवाया था, और इसी के साथ साथ इन्होंने एक ग्रंथ लिखा था तेलुगु भाषा में, मुक्त मल्यद नामक ग्रंथ भी इन्होंने जो है वो लिखा था। और साथ ही साथ इन्होंने एक उपाधि धारण करी थी जो हमने पिछले वीडियो में देखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी फसल नकदी फसल कहलाती है? नकदी फसल जो बेची जाती है जिससे आमदनी होती है, तो नकदी फसल होती है बच्चों इसमें से कपास, ये नकदी फसल है। गेहूं, जो चना, ये खाद्यान्न फसल के अंतर्गत आती है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि छोटा नागपुर में कोल आदिवासियों का नेता कौन था? तो छोटा नागपुर में जो कोल आदिवासी थे उनके नेता थे गोलू। राइट आंसर रहेगा इसका गोलू जो है ये छोटा नागपुर में कोल आदिवासियों के नेता थे। अगला क्वेश्चन रहेगा, जमींदार द्वारा राजस्व वसूलने वाला अधिकारी कौन कहलाता था? जमींदार क्या होते थे कि ये लोग जो है, जमींदार जो है ये ये शहरों और कस्बों में रहते थे और इनका जो है ना शहरों एवं कस्बों में रहते थे और कस्बों में रहते थे और इनका जो एक अधिकारी आता था, एक अधिकारी राजस्व वसूलने के लिए गांव में आता था, राजस्व वसूली के लिए वसूली के लिए गांव में आता था, वो वो बच्चों कहलाता था, वो अमला कहलाता था, है ना, अमला कहलाता था। ये अमला जो है ये जमींदारों का एक अधिकारी होता था जो राजस्व संग्रहण करने के लिए गांव में आया करता था। नेक्स्ट प्रश्न है कि रेलों का युग प्रारंभ होने से पहले, मतलब भारत में जब रेल की शुरुआत हुई, इंग्लैंड में 1825 में शुरुआत हुई थी हमने देखा था, और भारत में 1853 में जब रेल शुरू हुई तो उससे पहले जो कपास होती थी उस कपास को इकट्ठा किया जाता था किसी एक जगह, तो उस कपास को कौन सा कस्बा दक्कन से आने वाली कपास का संग्रहण केंद्र था? तो ये जो कपास होती थी बच्चों, इस कपास का संग्रहण केंद्र था होता था मिर्जापुर में होता था। मिर्जापुर में इस कपास को वहां पे कलेक्ट किया जाता था और फिर यहाँ से जो है वो भेजा जाता था, इंग्लैंड भेजा जाता था। तो राइट आंसर है मिर्जापुर। नेक्स्ट प्रश्न है, काला विधेयक किसे कहा जाता है? तो काला विधेयक जो है बच्चों रोलट एक्ट को कहा जाता है, क्योंकि इस कानून के तहत जब ये कानून पा, पा, पास हुआ था रोलट एक्ट, तो इस कानून के तहत किसी भी व्यक्ति को बिना किसी मुकदमे के, बिना किसी आरोप के गिरफ्तार, मतलब आरोप लगा दिया जाता था, बिना किसी कारण के भी उसे गिरफ्तार कर लिया जाता था। नो अपील, नो वकील और नो दलील के तहत किसी भी व्यक्ति को जेल में डाल देने वाला ये कानून था, इसीलिए इसे काला कानून कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा संविधान किस देश का है? तो वह विश्व का बच्चों चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस या भारत। तो भारत इसका करेक्ट आंसर रहेगा। भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, लेकिन लिखित संविधान की अगर हम बात करें तो वो भारत का ही संविधान है। संयुक्त राज्य अमेरिका का संविधान इतना लिखित नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न है कि पिता से पुत्र, फिर पुत्र और फिर प्रपुत्र को संपत्ति किस व्यवस्था के तहत मिलती है? तो ये परंपरा जो होती है बच्चों, इस परंपरा को कहते हैं पितृवंशिकता परंपरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना अगला कि निम्न में से किस शहर को इब्न बतूता ने भारत का सबसे बड़ा शहर बताया था? तो इब्न बतूता इब्न बतूता ने भारत के दो शहरों को सबसे बड़ा बताया था, पहला था दिल्ली और दूसरा था दौलताबाद। तो यहाँ पे एक ही बताना है कि सबसे बड़ा किसे बताया था, तो राइट आंसर रहेगा कि उसने दिल्ली को सबसे बड़ा शहर बताया था। अगला क्वेश्चन है, निजामुद्दीन औलिया के शिष्य कौन थे? तो निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे बच्चों अमीर खुसरो। सही जवाब रहेगा ऑप्शन ए अमीर खुसरो। और साथ ही साथ जो निजामुद्दीन औलिया साहब हैं, शेख निजामुद्दीन औलिया, ये बाबा फरीदुद्दीन गंज ए सकर के शिष्य थे। यानी इनके गुरु का नाम, अमीर खुसरो के गुरु का नाम निजामुद्दीन औलिया और निजामुद्दीन औलिया के गुरु का नाम था बाबा फरीदुद्दीन गजर ए संख, गज गंज ए सकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है अगला, विष्णु के उपासक निम्न में से कौन थे? अलवार, नयनार, बौद्ध या वीरशैव? तो विष्णु के जो उपासक होते थे उनको अलवार के नाम से जाना जाता था। अलवार संत और कवि तमिल में हुए हैं जिनकी संख्या बारह थी। ये विष्णु को अपना आराध्य मानते थे। नयनार थे, नयनार जो है ये शिव भक्त हुआ करते थे, ये शिव के भक्त थे। और हाँ, और अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 में हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यवन राज स्थापनाचार्य की उपाधि किसने धारण की थी? तो ये हमने अभी जो किया था क्वेश्चन थोड़ी देर पहले, जिसमें हमने कृष्णदेव राय के बारे में जाना था, तो यही कृष्णदेव राय थे जिन्होंने यवन राज स्थापनाचार्य की उपाधि धारण करी थी। इसके बाद है रिक्त स्थान वाले प्रश्न। पहला प्रश्न है कि जहां सत्ता पुरुषों के एक समूह के हाथ में होती है उसे क्या कहते हैं? तो सत्ता जहां पुरुषों के कुछ समूह के हाथ में होती है, मतलब वो समूह ही सरकार चलाता है, शासन चलाता है, तो उसे ओलिगार्की के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व से अधिकतर राजवंश की प्रणाली का अनुसरण करते थे। पितृवंशिकता जो शासन प्रणाली थी जिसमें पिता के बाद पुत्र, पुत्र के बाद पुत्र, इस तरीके से सत्ता का हस्तांतरण होता था, तो ये पितृवंशिकता प्रणाली हुआ करती थी राजवंशों में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपनिषद आरंभिक उपनिषदों में से एक है। तो जो बृहदारण्यक उपनिषद है, इस बृहदारण्यक उपनिषद जो है ये आरंभिक उपनिषदों में से एक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महात्मा बुद्ध के दर्शन से जुड़े विषय किस पिटक में आए हैं? तो तीन पिटक हैं, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक और सुत्त पिटक। उसमें से अभिधम्म पिटक में महात्मा बुद्ध के दर्शन से जुड़े विषय शामिल किए गए हैं। अगला क्वेश्चन है कि अधिकांश देवी, अधिकांशतः देवी की उपासना पद्धति को किस नाम से जाना जाता है? तो देवी की उपासना पद्धति को तांत्रिक के नाम से जाना जाता है। विट्ठल राय मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो ये देवराय द्वितीय जो थे इन्होंने विट्ठल राय मंदिर का निर्माण करवाया था। क्वेश्चन इसका विट्ठल देवराय द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचायत राज का सरदार एक मुखिया होता था जिसे या मंडल कहते थे, तो जिसे मुकद्दम या फिर उसे मंडल के नाम से भी जाना जाता था। अगला क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता की सबसे विशिष्ट पुरावस्तु कौन सी है? तो हड़प्पाई मोहर जो है ये हड़प्पा सभ्यता की सबसे विशिष्ट पुरावस्तु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्रहार के अग्रहार से आप क्या समझते हैं? तो अग्रहार जो है यह वह भूमि एक भूभाग होता था जो ब्राह्मणों को दान दिया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धर्मसूत्र और धर्मशास्त्र नामक ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए हैं? तो ये संस्कृत भाषा में लिखे गए हैं। तो आज की क्लास में इतना ही, बाकी का अपन नेक्स्ट क्लास में देखते हैं।